कोई विपक्षी एकता को एकजुट करने निकला है तो कोई मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठने चला है और कोई बिहार की सत्ता में वापस आना चाहता है। हर कोई अपना बेस्ट देने का प्रयास कर रहा है, लेकिन जिसकी वोटों से, जिसकी वजह से सत्ता में आना है, जिसकी वजह से विपक्षी एकता को एकजुट करना है, जिसकी वजह से मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठना है, उसके ऊपर किसी का ध्यान नहीं है। हम बात कर रहे हैं जेडीयू की, हम बात कर रहे हैं राजद की, हम बात कर रहे हैं BJP की, इन तीनों पार्टियों की बात कर रहे हैं। जेडीयू के नेता नीतीश कुमार विपक्षी एकता को एकजुट करने निकले हैं, आरजेडी के नेता tejashwi yadav मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठना चाहता है और भाजपा के नेता बिहार की सत्ता में वापस आना चाहते हैं, लेकिन बिहारी मजदूरों पर हो रहे अत्याचार को कोई नहीं रोकना चाहता है। कोई नहीं ये प्रयास कर रहा है कि बिहारी मजदूरों को जिस तरीके से पीटा जा रहा है उसको रोक लिया जाए। क्या मतलब है किसी को? tejashwi yadav तो साफ इनकार कर चुके हैं कि बिहारी मजदूरों के साथ अत्याचार हो ही नहीं रहा है, लेकिन tejashwi yadav को यह पता नहीं है कि आप अगर कह रहे हैं कि बिहारी मजदूरों पर अत्याचार नहीं हो रहा है तो इसका यह मतलब नहीं है कि नहीं हो रहा है, अत्याचार हो रहा है। बस आप इस चीज को मान नहीं रहे हैं क्योंकि आपको मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठना है और आप जब मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेंगे तो इस तरीके का अगर वाकया होगा तो आप पे रोक लग जाएगा कि आप नहीं बैठ सकते हैं, बिहार की जनता आपको बैठने नहीं देगी। तो इसलिए आप सोच रहे हैं कि भ्रम एक फैला दे, कह दे कि ये भाजपा की एक सोची समझी साजिश है और हमारे जो वोटर हैं वो कह देंगे कि नहीं तेजस्वी भैया जिंदाबाद, तेजस्वी भैया मुख्यमंत्री बनेंगे। किसी को बिहारी मजदूरों से कोई मतलब नहीं। नीतीश कुमार को विपक्षी एकता को एकजुट करना बहुत जरूरी है, भाजपा को बिहार की सत्ता में वापस आना जरूरी है, tejashwi yadav को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठना जरूरी है, तो वहीं दूसरी तरफ चिराग पासवान को नीतीश कुमार को सत्ता से हटाना जरूरी है। लेकिन बिहारी मजदूरों को बिहार में लाकर काम देना बिल्कुल जरूरी नहीं। बिहारी मजदूर दूसरी जगह पर जाए, महाराष्ट्र में जाए पीटे जाएंगे, गुजरात में जाए पीटे जाएंगे, पंजाब में जाए पीटे जाएंगे, दिल्ली में जाए पीटे जाएंगे, TamilNadu में जाए पीटे जाएंगे, लेकिन कोई रोकने वाला नहीं है। सब ये चाहते हैं कि भैया तुमको पीटना है तुम पीटो, हमको सत्ता चाहिए, हमको कुर्सी चाहिए। tejashwi yadav का कल का बयान ये साफ जाहिर कर रहा था कि tejashwi yadav मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठने के लिए इतना पागल हो चुके हैं कि वो कुछ भी बोल सकते हैं। यहां तक कि उन्होंने ये भी कह दिया कि TamilNadu में जो बिहारी मजदूरों को पीटा जा रहा है वो गलत वीडियो है, वहां के मजदूर आपस में लड़ रहे हैं, वहां एक भी बिहारी मजदूरों को नहीं पीटा जा रहा है। लेकिन ठीक उनके बगल की कुर्सी पर बैठे बिहार सरकार के मंत्री और नीतीश कुमार के बेहद करीबी विजय चौधरी ये बात कह रहे हैं कि अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो हम जांच कराएंगे, और हम जांच करा भी रहे हैं, वहां के मुख्यमंत्री से बात भी कर रहे हैं, वहां के डीजीपी से बात भी कर रहे हैं, लेकिन tejashwi yadav साफ इनकार कर रहे हैं कि वहां कुछ ऐसा हुआ ही नहीं। वहीं दूसरी तरफ BJP भी सत्ता में वापस आने के लिए इतनी पागल हो चुकी है कि सदन में बस थोड़े से बहस के बाद वापस हो जाती है कि भैया बॉयकॉट, अब हम नहीं बैठ सकते हैं सदन में, मेरी, मेरी यहाँ कोई ज़रूरत नहीं, हम नहीं करेंगे अब चर्चा, हम बस ये बताएंगे कि जंगल राज आ चुका है, लेकिन उसके बाद क्या बहस होगी वो हमको नहीं पता है, आप उसके बाद समझ लीजिए। इस तरीके से bihar की राजनीति में राजनीति हो रहा है। ऐसे नेता हैं जो लोगों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, लोगों के भावनाओं के साथ खेल रहे हैं। बिहारी मजदूर, कितना आसान है कह देना कि बिहारी मजदूर, अरे वो मजदूर नहीं है, मजबूरी में बने हैं। आपके यहाँ कोई फैक्ट्री नहीं है, आपके यहाँ कोई संसाधन नहीं है जहां वो काम कर सके। पढ़ लिख कर जाकर मजदूरी करना पड़ता है क्योंकि आपके bihar में रोजगार नहीं है। और रोजगार, रोजगार आप कब देंगे? रोजगार से बात करने पे तो आप कह देते हैं कि जाइए ना भाजपा वालों से पूछिए वो कब देंगे रोजगार। सही बात है भैया, आप नहीं देंगे तो फिर भाजपा वालों से पूछना पड़ेगा, और भाजपा वालों से कहने पर वो कहेंगे कि आपसे पूछें। ऐसे ही खेलते रहेंगे और bihar के लड़के बाहर में जाकर जॉब करेंगे तो उनको पीटा जाएगा, और आप कहिएगा कि बिहारी मजदूरों को कहाँ पीटा जा रहा है। अरे वो बिहारी हैं, वो आपको वोट भी देते हैं, और इसलिए भी वोट देते हैं कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि वो TamilNadu में जाकर जॉब नहीं करेंगे, उनको पीटा नहीं जाएगा, उनको प्रताड़ित नहीं किया जाएगा, उनको कम वेतन देकर ज़्यादा काम नहीं कराया जाएगा। मजबूरी में काम करते हैं कि कम वेतन पे भी काम कर लीजिए, नहीं तो bihar में जाएंगे तो क्या होगा, कहाँ काम करेंगे, काम तो शहर में ही न मिलेगा और शहर में बर्दाश्त तो करना पड़ेगा। तो ऐसे में नीतीश कुमार, tejashwi yadav, भाजपा के तमाम नेता और चिराग पासवान सब अपनी रोटी सेकने में लगे हैं। किसी को बिहारियों से और बिहारी मजदूरों से कोई मतलब नहीं है। विपक्षी एकता को एकजुट करना जरूरी है ताकि 24 में भाजपा को भगाया जा सके। tejashwi yadav को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठना जरूरी है ताकि सत्ता को देख सके, bihar के लोग कह सके कि tejashwi yadav मुख्यमंत्री हैं, ताकि एक अन्य मार्ग का घर उन्हें मिल सके। भाजपा को सत्ता में वापस आना जरूरी है ताकि वो दिखा सके कि हम भी हैं, एक और राज्य पर हमारा कब्जा हो गया जैसे अन्य राज्यों पर हमारा कब्जा है। विश्व की सबसे बड़ी पार्टी भी बनाना है BJP को। और तीसरी तरफ चिराग पासवान, उनको भी tejashwi yadav से कंपटीशन है, नीतीश कुमार का वोट काटना है ताकि BJP को मजबूत कर सके। बस सब अपनी रोटी सेकना जानते हैं, बिहारियों से और बिहारी, बिहारी मजदूरों से उनको कोई मतलब नहीं। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.